Yes hello everyone welcome to my channel इस वीडियो में हम बात करेंगे structure of atom class ninth का ये चैप्टर है और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम सारे यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आपको क्या ध्यान रखना है कि जितने भी मॉडल्स हैं, जैसे कि Thomson model of an atom तो इसके कौन कौन से थॉमसन ने कौन से पॉस्टुलेट्स बोले, ये याद रखने हैं आपको। उसके बाद Rutherford model of an atom तो रदरफोर्ड ने अपने मॉडल में जो भी पॉस्टुलेट्स दिए थे, जैसे कि ये ऑब्जर्वेशन थी, कुछ पार्टिकल स्ट्रेट चले गए, कुछ बेंड हो गए और कुछ कंप्लीटली रीबाउंड हो गए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ये फ़र्स्ट पॉइंट ये सेकंड पॉइंट और ये थर्ड पॉइंट में। और इन ऑब्जर्वेशंस के लिए कंक्लूजन क्या क्या है वो यहाँ पे दिया हुआ है फ़र्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट तो या तो ये वाला क्वेश्चन आ सकता है ऑब्जर्वेशन या फिर आपके पास ये वाला क्वेश्चन आ सकता है, ये आपकी कंक्लूजन है। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये मॉडल क्यों फेल हो गया? What what were the drawbacks of Rutherford model of an atom अब इस मॉडल को सुधारने के लिए हमारे पास नेक्स्ट मॉडल आया Bohr model of an atom तो बोहर ने दो पॉइंट्स बताए थे कि सर्टन ऑर्बिट्स यानी कि डिस्क्रीट ऑर्बिट्स हैं, वही अलाउड है इनसाइड द एटम और जब इलेक्ट्रॉन्स इन ऑर्बिट्स में जो है रोटेट करेगा तो अपनी एनर्जी को लूज नहीं करेगा। ये दोनों पॉस्टुलेट थे Bohr model of an atom के, ठीक है? इसके बाद आपको ये पता होना चाहिए यहाँ पर कि जो इतने भी आपके प्रोटॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं या फिर न्यूट्रॉन्स होते हैं, उसकी डिस्कवरी, जैसे यहाँ लिखा हुआ है न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी जे चैडविक ने की थी, सब साइंटिस्ट का नेम पता होना चाहिए आपको। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जितने भी शेल्स आप देख रहे हो यहाँ पर, जैसे आपके पास ये दिया हुआ है के शेल, फिर एल, फिर एम, फिर एन, तो इन शेल्स में कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, उनको फिल कैसे करना है, उसके रूल्स के लिए टॉपिक है how are the electrons distributed in different orbit. Most important question है, तीन रूल्स हैं यहाँ पर। ये फ़र्स्ट रूल है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं। उसके बाद आपके पास ये सेकेंड रूल आता है यहाँ पर कि अगर maximum number of electron outer most shell में एट आ सकते हैं। और थर्ड है कि जब तक इनर शेल्स फिल्ड नहीं होंगे तो आउटर मोस्ट शेल को फिल नहीं करेंगे। इसके बाद आपको स्केच बनाना आना चाहिए कि जैसे आपके पास आपने ये रूल सीख लिए तो इसके थ्रू आप स्केच बना सकते हो एटॉमिक स्ट्रक्चर का। तो ये भी बहुत ईजी है, जैसे कि two comma eight comma six है तो फ़र्स्ट शेल में कितने आएँगे, जैसे मान लो ये टू कॉमा थ्री है, टू कॉमा फोर है, तो फ़र्स्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन आ गए और नेक्स्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन आ गए, और सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। और ये किसका दिया हुआ है, ये आपका कार्बन का दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपको बनाना आना चाहिए। नेक्स्ट आपको वैलेंसी निकालनी आनी चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आनी चाहिए आपको। यानी अगर एटॉमिक नंबर किसी का लेट से वन दिया हुआ है तो के एल एम एन शेल में कितने आएँगे, वन ही आएँगे, तो वैलेंसी वन होगी। तो ये पता होना चाहिए आपको कि यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन कैसे निकालेंगे। तो कॉन्फ़िगरेशन को हम कैसे देखेंगे यहाँ पर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू। जैसे कि ये फाइव है तो टू कॉमा थ्री। अब ये टू कॉमा थ्री कैसे आया, इसके लिए हम यहाँ पर रूल्स पढ़ेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा ये। और मैं अपनी एक वीडियो में मेंशन कर दूँगा कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे सॉल्व करने हैं। और एक टॉपिक में मैं ये दिखा दूँगा यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और एक वीडियो में वैलेंसी निकालने का तरीका भी बता दूँगा आपको, वैलेंसी निकालनी आपको आनी चाहिए। So this table is very very important.
ये चैप्टर थ्री में भी काम आएगा टेबल और चैप्टर फोर में भी काम आएगा। अब इसके बाद कुछ थ्योरी के क्वेश्चंस हैं, जैसे कि आपको डेफिनेशंस पता होनी चाहिए। एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर वो होता है जितने प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं, इसको रिप्रेजेंट करते हैं जेड से। फिर मास नंबर क्या होता है? मास नंबर सम होता है प्रोटॉन्स का भी और न्यूट्रॉन्स का भी, और जितना भी मास है वो सारा कहाँ पे होता है? न्यूक्लियस में होता है। किस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं? जैसे कि यहाँ पे एन लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो ऊपर वाला नंबर होता है ये मास नंबर होता है, नीचे वाला एटॉमिक नंबर होता है। तो सिर्फ इस सिंबल के ऊपर तीन क्वेश्चन आ सकते हैं कि प्रोटॉन्स बताओ, इलेक्ट्रॉन्स बताओ या न्यूट्रॉन्स बताओ, ठीक है। फिर आइसोटोप्स की डेफिनेशन पता होनी चाहिए, जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है और मास नंबर डिफरेंस डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे डेफिनेशन लिखी हुई है, आपको एग्जाम्पल्स पता होने चाहिए। आइसोटोप्स कार्बन के कितने होते हैं, क्लोरीन के कितने होते हैं और हाइड्रोजन के कितने होते हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन है, how to calculate average atomic mass. Isotopes के केस में एवरेज एटॉमिक मास कैसे निकालते हैं? जैसे आइसोटोप्स क्या होते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्लोरीन का दिया हुआ है, क्लोरीन में आप देख सकते हो 35 भी दिया हुआ है और 37 भी दिया हुआ है एटॉमिक मास। तो हम कौन सा कैलकुलेट करेंगे? तो यहाँ पर ना परसेंटेज दी होगी, जैसे मान लो एक की 75% दी हुई है और दूसरे की परसेंटेज 25% दी हुई है। तो ये एक मेथड होता है कि एटॉमिक मास को मल्टीप्लाई कर देंगे परसेंटेज से, फिर प्लस करेंगे और जो दूसरा एटॉमिक मास है उसको भी मल्टीप्लाई कर देंगे परसेंटेज से, तो हमारा इस तरह आंसर कैलकुलेट हो जाएगा। इस टॉपिक की भी मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, how to calculate average atomic mass. फिर आपके पास है एप्लीकेशंस, ये वन मार्क में आ सकता है, कोई भी एप्लीकेशन यूज पूछ सकते हैं, जैसे कि कोबाल्ट कहाँ पे यूज होता है, आयोडीन का आइसोटोप कहाँ पे यूज होगा। और लास्ट है आइसोबार्स की डेफिनेशन। आइसोबार्स उल्टा हो जाएगा, ये एटम्स होते हैं डिफरेंट एलिमेंट के, इनका एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है बट मास नंबर इनका सेम होता है, सेम होता है, ठीक है। तो ये डेफिनेशन में आ सकते हैं, एटॉमिक नंबर क्या होता है और उसके अलावा मास नंबर क्या होता है, आइसोटोप्स क्या होता है और आइसोबार्स क्या होता है, डेफिनेशन में आ सकता है। अगले अब यहाँ पर अगर देखें टेक्स्ट क्वेश्चन में, तो एक तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, compare the properties of electron, proton, neutron, ठीक है, तीनों में डिफरेंस पता होना चाहिए आपको। बोहर मॉडल का पोस्टुलेट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो मैंने आपको बताया था कि रूल्स जो होते हैं इलेक्ट्रॉन्स को फिल करने के लिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। वैलेंसी निकालने का तरीका आना चाहिए with the help of an example. फिर मैंने आपको बताया था एक डेफिनेशन वाला इंपॉर्टेंट है, जैसे एटॉमिक नंबर, मास नंबर, इनकी डेफिनेशन आ सकती है। एवरेज एटॉमिक मास के ऊपर क्वेश्चन नंबर टेंथ और क्वेश्चन नंबर इलेवंथ दिया हुआ है यहाँ पर, ये आपको निकालना आना चाहिए। और बाकी ट्वेल्थ और थर्टीन्थ भी इंपॉर्टेंट है। जेड रिप्रेजेंट होता है थ्री से, तो एटॉमिक नंबर थ्री हो गया, तो इसके थ्रू आपको वैलेंसी पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या दिया हुआ है, कॉम्पोजिशन दी हुई है, तो आपको बताना है कि मास नंबर क्या होगा दोनों का। तो मास नंबर कैसे निकालोगे, दोनों का सम करके, और पूछा हुआ है दोनों में क्या रिलेशन है, तो रिलेशन निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं प्रोटॉन्स दोनों के सेम है, यानी एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर डिफरेंट है, इसका मतलब बोथ आर आइसोटोप्स। फिर एक इस तरह के क्वेश्चन भी यहाँ पर आ सकते हैं, जैसे कि ये सेवनटीन क्वेश्चन है। सी एल माइनस के अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जिसको पता होंगे वही ये क्वेश्चन कर पाएगा। सो, आपने देखा ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और छोटी छोटी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें। Thank you.